Hey everyone, this is Aniket, तो guys, कैसे हैं, आप सब, I hope, कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो guys, आज के lecture में हम लोग बात करने वाले हैं, dimension के बारे में जी यहाँ guys, यहाँ पर हम dimension के बारे में बात करेंगे और मैं आपको dimension कुछ इस तरीके से कराऊंगा कि all over physics में, 11, 12 के physics या बोलो first semester और second semester के जो physics होते हैं, उसमें जितना भी dimension का formula होता है, जितना भी unit होता है सारा cover होगा, क्योंकि मैंने इसको separate करके किया है, कुछ इस तरीके से suppose that mechanics है, जिसमें आपका force आता है, motion आता है, ठीक है तो mechanics का हमने एक पूरा list बनाया है, जिसमें पूरा mechanics का आपको SI unit and dimension देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद उसी तरह से gravitation का किया है, कि gravitation में totally कितने SI unit and कितने dimensions है, फिर उसके बाद उसी तरह से आपका electricity का है, उसी तरीके से magnetism का है, और उसी तरीके से आपका wave theory and sounds का है, ठीक है तो इसको part by part में लोग करके करेंगे, जैसे कि अभी का जो part है उसमें mechanics पढ़ाऊंगा, next part में हो सके तो electricity हो जाए या magnetism हो जाए, तो इस तरीके करके आपका part by part होगा, और part by part आपको complete करना है, और इतना अगर आप dimension और SI unit आप complete कर लेते हैं, तो चाहे कोई भी exam हो, dimension और SI unit से अगर question आता है, तो आप easily crack कर लेंगे, तो चलिए start करते हैं, इस सांदार से lecture को बहुत ही unique अंदाज में और अपने study को peak पे रखना और लाज तक वीडियो में बने रहना, तो चलिए start करते हैं, Mekanix के कुछ 10 बेसिक फ्रमूले के बारे में और उसका हम लोग SI वनित और दैमेंशन निकालने ही कोशिज करेंगे जैसे कि आपका सामने first of all दिया हुआ है एरिया का डैमेंशन क्या होता है और एरिया का SI वनित क्या होता है तो पूरा basic से लेके चलते हैं आप सबको पता होगा कि area अगर मानलो हम area of square की बात करते हैं तो area of square कुछ इस तरीके का आपका square बनता है ठीक है या फिर मानलो rectangle की बात करते हैं तो उसमें एक चीज होता है length into breadth है ना area का formula क्या होता है length into breadth तो इसके हिसाब से guys अगर यहाँ area का formula length into breadth आता है और आप सबको पता है length को हम किस में नापते हैं meter में breadth को भी हम किस में नापते हैं meter में क्योंकि length भी एक तरह का लंबाई हो और breadth भी एक तरह का लंबाई है है ना distance कहीं चीज है तो दोनों को meter में नापते हैं तो length into breadth का क्या हो गया meter into meter तो इसका a7 minute क्या हो गया meter square थीक है अगर इसका 7 इनिट मीटर हो गया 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 इनवीज तो इसका दिमेंजन का सिक्षण इधर करते हैं यह आपका डिमेंजन हो होगा यहाँ पर इसका डिमेंजन क्या होगा हम सब को पता है दिमेंजन किसको बोलते हैं जैसे कि समझो एक basic सा बात बताते है जैसे मन लो कोई चीज kg में है ठीक है और कोई चीज meter में है और कोई चीज second में तो is kg को M के थ्रू दिखाया जाता है केजि मतलब mass तो M के थ्रू उसको दिखा दिए क capital M के थ्रू mass हो गया, meter का मतलब क्या length तो उसको L के थुरू दिखा दिए और second मतलब time तो उसको हम T के थुरू दिखा दिए तो dimension, किसी भी चीज का dimension हम लोग MLT के term में दिखाते है mass, length और time के term में दिखाते है clear है, तो यहाँ पे guys केवल क्या है यहाँ पे केवल meter है तो क्या mass length नहीं होगा तो mass length होगा लेकिन देखो यहाँ पर इस तरीके से होगा mass पे 0, l पे कितना है, मतलब meter कितना है meter पे power 2 है न, मतलब ऐसे लिखा जाएगा क्योंकि meter मतलब length और length पे power कितना है, 2 है तो l 2 और t पे power क्या हो जागा यहाँ पे 0 इस तरीके से आपका क्या हुआ dimension बना और वो bracket देना बहुत ज़रूरी है और तीनों चीज लिखना बहुत ज़रूरी है ठीक है इतना किलियर है अब इसके बाद गाइस next हम लोग देखते हैं कि next कौन सा है next है अपना volume अब आप से मैं पूछूंगा कि volume क्या होता है तो आप ल पूछना है कि length किस में आपा जाता है तो length भी नापा जाता है meter में, breadth भी नापा जाता है meter में और height भी नापा जाता है meter में किसी भी चीज का height नापो या चोडाई नापो या लंबाई नापो तो उसको meter में ही नापो गए na basic unit तो 3 meter हुए तो इसका क्या हो गया meter cube इसका dimension क् M 0 क्योंकि mass का कोई term भी नहीं है और L पे हाँ कितना हो जाएगा 3 और T पे पे और क्या हो जाएगा 0 तो यह हो गया dimension किसका आपका volume का अब उसके बाद पूछ रहा है linear speed and velocity तो speed का formula आप सबको पता होगा और velocity का भी formula आप सबको पता होगा guys देखो speed का formula होता है distance by time है ना कि आपने कितना distance cover किया कितने time में और अगर हम velocity की बात करें तो velocity का formula हो जाता है displacement displacement by time ठीक है अब सर यहाँ displacement इसलिए लिखते हैं क्योंकि velocity में direction देखा जाता है और speed में direction नहीं देखा जाता है लेकिन अगर दोनों का unit देखो तो distance को भी meter में ही नापते हैं और displacement को भी meter में ही नापते हैं चाहे distance लो चाहे displacement लो दोनों को meter में ही नापते हैं और time के लिए क्या होता है second तो चाहे आपका speed हो चाहे आपका velocity हो ऐसा unit क्या आता है ऐसा unit meter per second ही आता है ठीक है, clear है, ऐसा unit क्या आता है, meter per second आता है, अब यहां पर ध्यान देना, अगर हम इसका dimension लिखने जाते हैं, तो m, मतलब mass वाला चीज कोई है, क्या, kg है, नहीं है, तो m पर क्या हो जागा, 0, लेकिन l, मतलब meter है, तो l, कुछ power नहीं है, तो simple वैसी छोड़ देना है l को, और सेकेंड, सेकेंड का मतलब time के लिए दिखाते हैं, तो t यहां पर क्या हो जाएगा, t पर power minus 1 हो जाएगा, ठीक है, तो m, 0, l, t, minus 1, l, t, minus 1, किसका हो गया, आपका, velocity का हो गया, या फिर बोल सकते हो, speed का हो गया, दोनों का dimension सेम होता है, अब आते है, linear acceleration पर, acceleration आप सब को पत acceleration, आपने पढ़ा है न, कि जब velocity का change होता है, time की respect में, तो उसको हम लोग क्या बोलते है, acceleration बोलते हैं, जैसे आपने देखा भी होगा, कि कुछ लड़के होते हैं, अगर लड़कियां जा रही होती है, तो बाइक बहुत जादा speed बे लेके जाते हैं, तो उनका बाइक के दि क्योंकि अगर आप उसको ऐसे करते हैं, तो गाड़ी आपका, उसका rate of change of velocity जो है, मतलब जिस speed से हो चल रहा है, वो per second बदलने लगता है, तो rate of change of velocity with respect to time is called acceleration, ठीक है, कि हर second में कितना change हो रहा है, और वही चीज़ अगर किदम constant change हो, तो उसको बोलते है constant acceleration, ठीक है, तो velocity by time, अब आप सबको पता है, velocity का unit अभी हमने just निकाला था क्या, meter per second और time का second, अब ये नीचे से गाई, उपर एक second जाएगा, तो क्या हो जाएगा, meter per second square, नीचे से एक second उपर गया, तो क्या हो जागा, meter per second square, अब यहाँ पर ध्यान देना है, इसी चीज़ को अब हम कैसे लिखे ट-2, इस तरीके से आपका क्या हो गया, L-2 हो गया, अपका acceleration का, ठीक है, इसके बाद है guys, momentum, momentum क्या होता है, momentum होता है, mass into velocity, ठीक है, याद रखेंगे, क्या होता है, mass into velocity, तो mass के लिए क्या होता है, आपका kg, और velocity के लिए भी हमने just निकाला क्या, meter per second, kg meter per second, अब इसी चीज क dimension में लिख रहा है, तो kg के लिए हो गया, M, power कुछ नहीं है, तो simple M लिख देना है, meter का भी उपर power नहीं है, तो कुछ नहीं, L लिख देना है, और second पर power minus 1 है, तो T minus 1 लिख देना है, ठीक है, अभी यह बहुत हलका हलका है, तो easily समझ में आरा, धिरे धिरे tough होते जाएगा, but समझते चलना है, बहुत मजाएगा, अब आते हैं guys, force पे, force का formula होता है, mass into acceleration, देखो यहां से दो चीज आपको clear होगा, पहला चीज ऐसा unit clear होगा, दूसरा चीज clear होगा आपको dimension formula, ठीक है, और एक और चीज देखा जाए तो हो सकता है, clear क्यूंकि formula भी एक तरह से आपको पत acceleration होता है, तो guys, mass के लिए क्या हो गया, kg और acceleration का भी हमने just निका रहा था, क्या, meter per second square, तो meter per second square, ठीक है, अब इसका dimension लिक देते है, तो इसका हो गया m, kg के लिए m, meter के लिए l, और second के लिए t-2, mlt-2, इसका dimension होगा, आपका force का, अचा, tension की बात करते है, तो guys, tension basically क्या होता ह है, tension एक तरह का force ही है, अब ये tension क्या चीज है, इसको मैं थोड़ा practically समझाने ही कोशिस करता हूँ, जैसे देखो, ये एक marker दिख रहा है आपको, अगर इसी marker को हम किसी thread में, मतलब धागा में, बांद के ऐसे लटका दे, तो जो धागे पे एक force लगेगा ना, उस force को हम बोलते है, tension, या फिर बोल सकते हैं, ऐसा नहीं कि खाली नीचे के तरफ ही, मालो एक धागा है, बीच में, दोनों साइट से लोग घीच रहे, तो उस धागे पे एक force लग रहा है, तो उसको tension बोलते है, clear है, तो tension भी एक तरह से समझो कि force ही है, तो जो dimension force का होगा, वही dimension tension का होगा, और जो unit force का होगा, वही unit tension का भी होगा, तो इसका भी unit हो जागा, kg meter per second square, और इसका dimension सेम एज यही, mlt-2, clear हो रहा होगा, hope कि आप सब को clear हो रहा होगा, उसके बाद हम लोग बात करते हैं, angle का, आप सब ने पढ़ा है, 9th class में, what is angle, तो angle में आपने पढ़ा है, कि angle basically के लिए होता है, arc by radius, है न, तो हम यहाँ पर क्या करते है, arc by radius करते है, तो देखो, arc by radius, ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज है, जो concept है, उसको समझ जी कूसित करना, arc किसको बोलते है, arc इस part को बोलते है, जैसे मानलो, ऐसे मैंने compass set करा और ऐसे घीच दिया, तो यह वाला part arc ह इसको पूरा घुमा देंगे, तो इस circle बन जाएगा, लेकिन मैंने suppose that इतना ही part खीचा, तो यह वाला part क्या बन रहा है, arc बन रहा है, अब इस चीज को आप किस में नापोगे, यह भी एक तरह का length है न, जी, तो इसको आप किस में नापोगे, मीटर में ही तो नापोगे, औ तो आगे 1, तो sir इसका unit तो है ही नहीं, इसका unit तो 1 आगया, तो इसका unit basically क्या होता है, radian होता है, मैंने आपको पढ़ाया था, कि कुछ special type of units होते हैं, जैसे कि 2 supplementary units होते हैं, extra units होते हैं, जिसमें मैंने बताया था कि एक होता है angle और दूसरा होता है solid angle, तो angle का ऐसा unit होता है radian, ठीक है, और solid angle का ऐसा unit होता है, steradian, और जो supplementary unit होते हैं, या फिर जो fundamental unit होते हैं, उनका dimension नहीं होता है, तो guys यहाँ पे dimension वो खूद होते हैं, उनका dimension नहीं होता है, तो यहाँ पे इसका dimension क्या हो जागा, simple, क्योंकि 1 आ रहा है, तो M0, L0, T0, इसका dimension हो गया, clear है, इसके हम लोग बात करते हैं, guys, moment of inertia का, आप में से किस किस को पता है, moment of inertia का formula, अगर पता है, तो बतानी क्योश्यस करें, या फिर वीडियो को pause करके, खुद बनानी क्योश्यस करें, तो moment of inertia क्या होता है, ध्यान से देखना, moment of inertia होता है, mass by distance का square, mass by distance का square, बस इतना ही तो पता करना मास्क हो गया kg और डिस्टेंस के लिख्या हो गया meter square नीचे से उपर अगर गाइस जाता है तो हो जागा kg meter minus 2 और इसका हम लोग अगर dimension लिखेंगे तो kg के जगा पे हो गया m meter के जगा पे हो गया l minus 2 और t हमारा कुछ नहीं है तो t हो जागा 0 clear है? ml minus 2 angular velocity की तो angular velocity का guys क्या होता है तुम ही सोचो ना तुम ही सोचो practically सोचो velocity क्या होता है distance by time angular velocity क्या होता होगा angular velocity का मतलब यह होता होगा कि कोई भी चीज angle पे चल रहा है जैसे आपने velocity पढ़ा ना कि distance by time क्या होता है velocity होता है तो angular velocity क्या होता होगा कि कोई भी चीज किसी angle पे से घूम रहा होगा तो उसमें देखा जाता है कि कितना angle कवर कर रहा time के respect में जैसे उसमें देखा जाता है कितना distance कवर कर रहा time के respect में तो angular velocity में देखा जाता है कि कितना angle कवर कर रहा time के respect में तो guys यहाँ पे angular velocity का क्या हो जागा आपका हो जाएगा angle by time ठीक है और आप सबको पता है कि angle जो है उसको हम किस में नापते हैं angle को हम नापते हैं radian में और यहाँ time के लिए होता है second तो यहाँ क्या हो जाएगा radian per second ठीक है और radian per second है तो इसका dimension basically देखा जाएगा तो इसका dimension क्या हो सकता है आप सोचो sir radian का तो dimension होता नहीं है ठीक है second है inverse तो इसका dimension क्या हो जाएगा यह वाला चीज m0 l0 t-1 ठीक है क्योंकि फूरे radian का तो होता नहीं है लेकिन second है ना भाई तो इसका क्या हो जाएगा t-1 clear है क्योंकि radian का 1 आ रहा था तो guys यह mechanics के 10 questions थे मतलब 10 questions थे जिसमें आपने यहाँ पर derived भी सीखा कि किस तरीके से हम लोग unit को derive करते हैं और किस तरीके से हम लोग dimension को लिखते हैं अब हम लोग आगे move करेंगे और आगे और 10 mechanics के questions देखेंगे अभी करीब मैं आपको 35 questions mechanics का कराऊंगा इसके बाद लेक्चर खतम होगा उसके बाद आगे के questions को तो देखेंगे यहाँ पर सबसे पहला question है angular acceleration गाइस angular acceleration क्या होता है तो angular acceleration में यहाँ पर हो जाता है angle by time का square इसका formula जो होता है वो basically होता है आपका angle by angle by time का square अब आप सब को पता है angle के लिए क्या हो गया radian और time के लिए आपका second square है ठीक है अब यह ऐसे जाएगा तो यह क्या लिखा जाएगा radian ठीक है s-2 अब इसका dimension अगर हम लोग यहाँ पर लिखे तो dimension क्या हो जाएगा m0 l0 और t पे power minus 2 है तो t पे power minus 2 ठीक है यह चीज अब impulse क्या होता है तो impulse होता है guys force into time force into time अब force का ऐसा minute होता है newton और time का होता है क्या meter तो इसका ऐसा minute क्या आग गया newton meter लेकिन अगर dimension की बात करें तो आप सबको पता है इसी चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्योंकि force का dimension newton तो होता है क्योंकि उसने scientist ने खो जा था लेकिन actual इसका dimension क्या होता है kg meter per second square और उसमें हम अगर meter multiply करते हैं guys तो ये meter और ये meter मिलके क्या हो जाएगा meter square बन जाएगा तो इसको overall क्या आ जाएगा kg meter square s minus 2 ठीक है अब इसका dimension लिखते है तो kg के लिए क्या हो गया m meter square के लिए l पे power 2 और s minus 2 के लिए t पे power minus 2 ये dimension हो गया आपका किसका impulse का then हम लोग बात करते है pressure के लिए तो pressure क्या होता है pressure होता है इस force by area ठीक है force के लिए हो गया newton और area के लिए हो गया meter square तो actually में इसका si unit होता है newton meter minus 2 लेकिन आप सब को पता है कि newton को newton meter minus 2 actually में इसका है si unit हुआ लेकिन इसी चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं newton के जगा पे हम लिख देंगे kg meter per second square और नीचे से meter square तो अगर यह guys उपर जाता है तो यहाँ पर क्या बनना चाहिए एक चीज़ सोचो नीचे से meter square उपर जाता है तो यहाँ पर कुछ इस तरह से बनेगा kg meter s minus 2 into meter per power minus 2 इस पर power 1 है उस पर power minus 2 है तो यहाँ पर क्या जाएगा meter per power minus 1 आजाएगा है ना तो guys अगर यहाँ meter power minus 1 आजाएगा तो कुछ इस तरह से लिखेंगे kg meter minus 1 s minus 2 और इसका dimension अगर हम लिखेंगे तो यह हो जाएगा m और l पर power minus 1 और t पर power minus 2 हाला कि pressure का जो si unit होता है वो newton meter minus 2 तो होता ही है और दूसरा होता है एक pascal क्योंकि इसको pascal scientist निक हो जाता तो इसका ऐसा unit pascal भी होता है अब thrust की बात करें guys तो thrust basically एक तरह का force ही है ठीक है thrust एक तरह का force ही है तो इसका same dimension क्या हो जाएगा m l t minus 2 m l t minus 2 क्यों हुआ क्योंकि force का dimension m l t minus 2 होता है तो thrust का भी dimension m l t minus 2 होगा अब आप में से बहुत सारे बच्चों का doubt ही हो रहा होगा तो simple यार जो force का si unit उटता है newton या फिर kg meter per second square वही si unit होगा तुमारा किसका thrust का ठीक है अब अगर हम लोग work की बात करें तो work का क्या होगा work आपने पढ़ा है 9th class में जैसे आप ही से अगर मैं पूछ दू कि यह चीज ऐसे एक रखा हुआ है ठीक है यह marker ऐसे एक रखा हुआ है क्या इस पे भी कोई work हो रहा है तो आप इसको देख के justify नहीं कर पाऊगा लेकिन मैं अगर बोलू कि इसको मैं इधर ऐसे move कर रहता हूँ तो आप बोलोगे sir work हो रहा है reason क्या है कि मैंने एक force दिया ठीक है और force देने के बाद इसने एक distance cover किया तो जो force into distance होता है वही क्या होता है work होता है ठीक है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा force into distance को हम लोग work बोलते है अब force का ऐसा unit होता है newton और distance का क्या होता है meter तो newton meter work का एसा unit हो जाएगा अब अगर थोड़ा सा देखे तो इसको अगर हम लोग करेंगे और तो kg meter per second square और उसमें multiply करतेंगे meter तो direct क्या हो जाएगा kg meter square s minus 2 तो हम इसको direct यहाँ पे लिखते हैं इसको मैं direct लिख दूगे यहाँ पे इसी चीशको मैं ऐसे direct लिख देता हूँ kg meter square s minus 2 कैसे हुआ newton के जगा पे रखे थे kg meter per second square और meter multiply की हैं तो kg meter square s minus 2 अब kg के लिए m meter square के लिए l पे पावर 2 और s minus 2 के लिए यहाँ पे क्या हो जागा t पे पावर minus 2 ठीक है guys यह आपका क्या हो गया work का हो गया so guys अब हम लोग बात करते है energy के बारे में तो देखो guys energy का क्या concept है कि बहुत सारे बच्चे यहाँ पे confused होते है energy and power में maximum बच्चों को लगता है कि energy होता है work by time ठीक है क्योंकि बहुत जगा पे definition यह लिखा रहता है the capacity to do work is called energy कि आपके पास कितना capacity work करने का उसी को लोग क्या बोलते है energy बोलते है तो बच्चे सुचते हैं कि work by time energy होता होगा नहीं energy basically एक तरह से समझे तो work ही है क्योंकि ताकत अब ताकत कैसे दिखा जाता है कि कितना आप काम करते हो तो energy basically क्या है work है ठीक है तो work का जो भी SI unit है जो भी dimension है same सब कुछ वही हो जागा तो इसका भी energy का भी वही हो जागा ml square t-2 लेकिन अगर हम लोग power में आते है ठीक है तो power के concept में क्या होता है जैसे suppose that मैं एक लड़का हूँ एक और लड़का है वो काफी जदा body builder है और मैं पतला दूबला हूँ जैसे आपको दिख रहा हूँ ठीक है तो हम लोग दोनों को बोला गया कि एक काम करना है भाई तुम लोग को कहीं से इटा बालू ढोके लाना है ठीक है तो मैं दो से तीन बार में ठक जाओंगा क्योंकि मेरे पास भाई ज़्यादा power नहीं लेकिन अगला अदमी जिम करने वाला अदमी है काफी मजबूत है तो वो दस बार बारा बार उठा के ले जाके रख देगा पावर होता है work by time ठीक है अब आप सबको पता है work का dimension क्या होता है kg m² s-2 तो यहाँ पर लिख देंगे kg m² s-2 और नीचे से एक s है नीचे से ऊपर जाएगा guys तो यह क्या बन जाएगा kg m² s-3 अब इसका dimension हम लो लिख देंगे क्या m l2 t-3 यह आपका क्या हो गया पावर का dimension हो गया ठीक है अब हम लोग बात करते है density का तो density का आप सबको पता है density होता है guys mass by volume है ना तो mass का हो गया kg और volume का आप सुरू में ही निकाला था meter cube तो यह हो जाएगा kg meter minus 3 अब इसका dimension लिखेंगे तो m का m l का minus 3 और t पे कुछ है ही नहीं 0 क्योंकि density को time से क्या मतलब अब आते है specific gravity guys specific gravity का कोई dimension नहीं होता है ठीक है लेकिन इसको मैंने इसलिए लिख दिया ताकि आपको formula समझना है specific gravity का formula क्या होता है specific gravity का formula होता है density of material क्या होता है density density of किसी भी चीज का material divided by density of water कितने degree celsius पे 4 degree celsius पे density of material by density of water 4 degree celsius पे और इनका कोई unit नहीं होता है no unit sorry इनका कोई dimension नहीं होता है unit होता है इनका क्या हो जागा no dimension जब ग्रेविटीशन का बात करेंगे तो वहाँ पे इस चीज को detail करेंगे जब ग्रेविटीशन चैप्टर पढ़ाएंगे तो वहाँ पे इस चीज को और अच्छे से detail करेंगे अब आते है specific volume पे तो specific volume जस्ट उल्टा गर दो volume by mass कर दो ठीक है तो यहाँ पे हो जाएगा force into perpendicular distance अब perpendicular distance है चाहे distance है उसको तो मीटर में ही ना पेंगे तो फोर्स का क्या हो गया यहाँ ध्यान देंगे force का हो गया kg meter per second square और into distance तो meter तो यहाँ पे direct हो जाया क्या kg meter square s-2 इसका dimension लिख देते हैं kg के लिए m meter square के लिए l-2 l-2 और second minus 2 के लिए यहाँ पे ट पे power minus 2 ठीक है आराम आराम से देखना वीडियो को आराम से समझना आएगा frequency क्या होता है guys तो frequency होता है vibration by time ठीक है frequency क्या होता है ? vibration by time और vibration का कोई s-min sign नहीं होता है उसको one demon के चलते है और time की T तो इसका time का second तो इसका second inverse अब second inverse जैसे आपने सब को पता है कि frequency का second inverse ही होता है तो इसका dimension क्या हो जाएगा dimension इसका हो जाएगा M0 L0 T पर पावर माइनस 1 ठीक है यह frequency का dimension हो गया अब बात करते है angular frequency का तो angular frequency में कुछ नहीं होता है 2 pi multiply of frequency 2 pi multiply of frequency तो 2 pi का तो कोई unit होगा नहीं ठीक है क्योंकि वो एक constant चीज है जैसे एक, दो, तीन, चार हमनों numbering करते हैं तो 2 pi भी एक value है 3.14 को एक value आएगा तो वो value का assignment नहीं होता है या फिर उसका dimension भी नहीं होता है तो जो भी dimension होगा किसका होगा frequency का तो इसका assignment भी वही होगा second inverse और इसका dimension भी वही होगा M0, L0, T-1 ठीक है तो hope guys कि आपको ये 23 formula clear होगा होगा और समझ में आ गया होगा अभी आगे हम लोग और देखेंगे और complete करेंगे पुरे mechanics को तो जल्दी से लिजए इसका screenshot फिर हम लोग आगे move करते है तो guys अभी हम लोग move करते हैं आगे और देखते हैं बाकी की बच्चे वे questions को तो देखो बाकी की बच्चे वे questions में सबसे पहला question है spring constant तो guys spring constant का formula क्या होता है spring constant का formula होता है basically force by length और force by length अगर है तो force का होगा है newton और length का होगा है meter means newton sorry newton meter inverse यही होता है लेकिन अगर इसको dimension में देखा जाए तो kg meter per second square होगे newton के लिए और meter inverse के लिए meter inverse तो अब यहां से देखो है guys यहां पे meter पे power 1 और यहां पे meter पे power minus 1 है दोनों मिलेगा जब तो क्या हो जागा मेंटर पे और 0 हो जाएगा तो केवल यहां से क्या निकल के आएगा kgs minus 2 ठीक है अब इसका dimension अगर हम लोग इतर लिखते हैं तो इसका dimension क्या हो जाएगा kg है तो m और यहां पे l हो जाएगा 0 और t पे power minus 2 इसी तरह से आप हम लोग बात करते हैंगा इस gravitational constant के बारे में तो यह आपने 9th class पे पढ़ा होगा gravitation law है ना universal law of gravitation जिसमें आपको पढ़ाया जाता है कि जो भाईया force है वो directly proportion होता है g m1 m2 by r square k अब कुछ करना नहीं है तुम्हें g को इधर ही रने दो क्योंकि मेरे को gravitational constant का चाहिए answer तो g को इधर ही रने दो बाकी सब को उधर फेक तो ठीक है तो g को इधर ही रने दिये बाकी सब को उधर फेके तो g मेरा ऐसे है इसको उदर फिकेंगे ती हो जागा f r square इधर वाला पाट नीचे आजागा divide में m1 by m2 छीक है इतना clear है अब यहाँ पर ध्यान देंगे जो चीज है इधर g is equal to क्या है हमारे पास f r square by m1 into m2 अब guys हम f के लिए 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 force के लिए क्या आता है kg meter per second square ठीक है यही आता है न और r के लिए क्या हो गया r मतलब meter है न क्यूंकि length है तो यहाँ हो जागा meter square और m1 m2 m1 m2 यहाँ पर mass होता है तो इसके लिए हो जागा kg अब kg into kg क्या हो जागा kg square ठीक है गाईज अब यहाँ से अगर हम लोग इसको solve करें तो देहान देना यह नीचे से kg उपर जाएगा तो पहले तो 1 kg था यह meter meter क्या हो गया meter cube बन जाएगा क्योंकि 1 है इसके उपर और यहाँ पर 2 है meter cube बन गया s पे power minus 1 और यहाँ से kg जो गया है यह kg अभी क्या बन गया है kg पर पाउर minus 2 और यहाँ पर गया है तो 1 minus 2 क्या हो जाएगा minus 1 आएगा है ना तो यहाँ पर kg पर डेरेटली minus 1 आजाएगा ठीक है तो यह चीच को आपको ध्यान में रखना है अब इसका dimension लिखाएगा तो dimension किस तरीके से लिखाएगा m पर पाउर minus 1 l cube और t minus 1 ठीक है इस तरीके से क्या होगा इसका dimension अब अगर इसका unit पूछा जाएगा किसी से तो कोई भी बच्चा इसका unit अराम से लिख सकता है देखो force के लिए क्या हो जागा इसका unit Newton meter square force के लिए Newton यहां meter square और यहां kg इसको directly लिखा जाएगा तो ऐसे लिखाएगा Newton meter square kg minus 2 ठीक है तो यहां पर जगर नहीं हम यहां लिख देते हैं इसका unit क्या हो जागा Newton meter square kg minus 2 याद रखोगे इसको आता है इसका unit और इसका dimension आता है बहुत important है तो देख लेना देहान से इसके बाद हम लोग बात करते हैं surface tension के बारे में तो guys surface tension भी same as spring constant होता है surface tension भी same as spring constant होता है तो guys ज़्यादा दिमाग लगाते नहीं है direct देखते हैं कि जो spring constant का था वही surface tension का हो जाएगा तो spring constant का क्या था ml0 t-2 ठीक है surface tension का भी वही formula होता है force by length ठीक है अब हम लोग बात करते है surface energy के बारे में surface energy क्या होता है energy by area ठीक है यहां क्या होता है इसका 7-8 energy by area अब suppose that कोई बच्चा भूल गया है कि यहार energy का क्या था 7-8 तो energy का तो basically यही होता है न जूल और area का क्या होगे आपका यहां पर meter square तो यहां पर इसका assignate हो जागा joule meter minus two assignate तो बहुत इसली लिख लिए लेकिन जब dimension की बात आएगी तो energy का आपको recall करना होगा कि energy का क्या होता है तो energy का हम सब को पता है energy basically एक तरह का क्या है work है तो work का assignate हमने क्या देखा था force into displacement या फिर force into distance देखा था न तो force के लिए क्या लिखेंगे हम लोग kg meter फिर से मैं एक बार अच्छे से कर देता हूँ फिर इसको मैं erase कर दूँगा energy जो होता है वो work के equal होता है और work का हमने dimension देखा है force into displacement force का होता है kg meter per second square और displacement के लिए meter तो क्या हो जाएगा kg meter square s पे power minus 2 यह आगे आपका work का ठीक है मतलब यह आगे आपका energy का अभी हमने energy निकाला हमको energy भाई area करना है तो इसको हम area से कर divide करेंगे guys तो यहाँ पर area से divide करना मतलब meter square से divide करना meter square meter square cut गया तो क्या है kg s minus 2 तो इसका जो dimension लगभग लगभग आएगा kg s minus 2 तो इसका dimension लिखेंगे m l पे power 0 यहाँ पर t minus 2 ठीक है तक दम सेम आ रहा है है ना देख रहे हो surface tension का भी सेम आया और आपका spring constant का भी सेम आया और surface energy का भी सेम आया अभी इसके बाद हम लोग देखते हैं velocity gradient को मलत देखो खाली formula डराने वाला रहता है अगर आपको concept पता है तो आप बहुत easily निकाल लोगे velocity gradient क्या होता है velocity gradient होता है velocity by distance velocity by distance इसको हम लोग dv y dx भी लिखते है differentiation of velocity derivative of velocity with respect to x है ना तो dv y dx भी लिखा जाता है तो आप सबको पता है guys कि velocity का ऐसा unit क्या होता है velocity का ऐसा unit उड़ता है meter per second और distance का meter तो meter meter cut गया तो क्या आया per second आया इसका dimension क्या हो जाएगा m sorry m0 l0 और t पर पावर काली minus 1 आजाएगा ठीक है क्योंकि cut गया था सारा कुछ अब इसके बाद हम लोग बात करते है stress का stress क्या होता है stress का होता है restoring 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 force by area तो guys अगर restoring force by area देखा जाए तो basically यह क्या है force by area ही तो है अब आपने देखा energy वाले term में हमने work by area क्या था ना यहाँ में क्या करना है force by area करना है तो force by area में हो जाएगा kg meter per second square और नीचे से meter square तो एक meter कट गया है ना एक meter sorry इसको मैं ऐसे काट हूँ एक meter ऐसे कट गया तो बचा नीचे खाली एक meter तो यह हो जाएगा kg meter inverse s-2 इसका dimension कुछ इस तरीके से होगा m l-1 t-2 ठीक है यह आप कहा गया stress का अभी हम लोग बात करते है strain का तो strain का guys कोई dimension नहीं होता है क्यों क्योंकि इसका formula होता है change in dimension या change in length बोल दो change in area बोल दो क्योंकि strain का मतलब भी होता है फैलना कि कितना फैला है तो change in dimension by original dimension ठीक है तो इसका कोई dimension नहीं होता है no dimension अना ही इसका unit होता है no unit no unit no dimension ठीक है याद रहें कि तो modulus of elasticity guys क्या होता है आपका stress by strain stress by strain अब strain का तो कोई dimension ही नहीं जीजिए सोच that क्या होता नहीं है तो जो आएगा stress का आएगा stress का क्या होता है तो stress का वह बोलर dimension होता है तो same ही चैरेस का dimension लिख देंगे M L minus 1 T minus 2 क्यों क्योंकि train का उबलर dimension होता ह्या Church factors express K connections अब आते हैं Poison ratio के उपर Poison ratio का मतलब होता है यहाँ होता है Lateral Strain By Longitudinal Strain अब तुम Hernow Lateral Strain लो चाहे longitudinal strain लो Strain का तो स्टायन्माट है नहीं Dimension भी नहीं है तो इन पूरे poison ratio का No Dimension होता है ठीक है present ratio का no dimension होता है आता है question बच्चे confused जाते हैं तो उसके लिए मैंने बता दिया couple क्या होता है couple होता है force into distance ठीक है याद रखेंगे क्या होता है force into distance तो guys force into distance का कैसे करोगे तो simple वही चीज़े यार kg meter s-2 और distance के लिए फिर meter तो यहाँ पर overall क्या आजाएगा kg meter square s-2 लिख देना है m l square t-2 यह होगी आपका किसका couple का अब आते हैं angular impulse पर तो angular impulse क्या होता है वो होता है आपका couple into time क्या होता है couple into time तो जो couple का formula आपके सामने आया था क्या है था kg meter square s-2 इसको time से multiply कर दो मतलब s से multiply कर दो s पर power 1 है यहाँ पर power minus 2 है तो overall इस पर क्या निकलेगा अगर आप यहाँ से जोड़ो तो e plus minus minus हो जाएगा तो यहाँ पर क्या आजाएगा s पर power minus 1 आजाएगा तो इसका dimension क्या हो जाएगा इस तरीके से m l पर power 2 और t पर power minus 1 m l square t minus 1 ठीक है तो यहाँ पर आगे आपका m l square t minus 1 तो यह था आपका पूरा derived unit का question और dimension का question किसके लिए mechanics के लिए अगर इसमें आपका कोई दिक्कत है कोई doubt है तो आप मेरे को personally what's up पे chat कर सकते हो या फिर group में चैट कर सकते हो और कोई दिक्कत है तो कोई भी question को personally पूछ सकते हो कोई अज़ा issue नहीं है ठीक है इसके बाद वादे lecture में हम लोग बात करेंगे electricity के लिए, magnetism के लिए तो जितना भी lecture आगा उसको separately देखना और copy में हर चीज को write करने की कोसिस करना चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्स पर वाचिंग में वीडियो गईस